हेलो वेल्टम बैट बच्चो लो प्यारे बच्चो स्टार्ट कर रहे है नहीं रेक्षर बेटा एक चप्टर अब फुल फ्लेच पैक हो गया है कला आप में रिटन टेस्ट देने उसका फाइनिंशल में फार्केट का ठीक है ना अब बेटा चप्टर सुरू कर रहे हैं दोस् पांच जिन की चप्टर बड़ावट्स को खडम करते हैं बड़ा काय स्टाफ है बहुत और लेंट में हो सकता है आपको बड़ा लगना पर बच्विल दीटिव्टिक आपको असान बहुत है चलो सब सामने देखना बिटा में इंटरब पहले सब सामने देखो बिटा अभी मैं टेबल बनाने जा रहो ठीक है आपको राने बच्चों को तो रटी पड़ी होगी नए बच्चों के लिए बेटा पैली बार बना रहो एक आग बार और बना तो आपको भी रट जाए बुल मुश्किल बात नहीं है कि मैंनेजमेंट के पांच फंक्षन है और मैंना भी मैंेजमेंट दीन टख लीगिन कोई यहां बतलो विटा मैंनेमेंट के पांच फंक्षन हैं जिसको प्यार से पोश्दी आख सी कहते हैं तिकाना नाम बताने जरा फलकॉम, Planning, Organizing, Staffing, Parenting and Controlling, बच्छे करें यही द्वात्त है बसना, तिकाना, और वो Planning, Organizing, Staffing, Directing and Controlling, अब जानलो की Planning का function क्या है, क्या है, organizing का function क्या है, staffing, directing, controlling के function क्या है, ठीक है ना और यह base है बेटा, पांचो ही chapter का, ठीक है यह planning, organizing, staffing, directing, controlling, इन पांचो chapter का base है, बभू, सब सामने देख रहे हैं बेटा, मालनो बेटा, organization का last financial year बीच चुका है बेटा, financial year is 20 to 23 और बेटा, मेरी organization ने बेटा, 10 लाख unit produce भी गर्दी और sale भी गर्दी है last year, ठीक है आज बेटा, organization में नए financial year की शुरुबातों ने जा रही है, एक अपरल 2023 है, और आज मेरी organization अपने लिए objective सूच रही है, बेटा, planning का काम सिर्फ एक है, हम सूत रहें कि मेरी organization क्या करें जिसे पूरे साल बर रहे है, और decide यह हुगा, कि हम इस सेल को 20% से इंग्री, यह शुच्छ यह प्रसंट से बढ़ाना चाहिए यह अब यह बात ज़ाना मेशा प्लाइनिक फॉचर नर्फ प्रस्ट पीटा इन ही नहीं का सकते कि सब्सक्राइब कर दो कुछ नहीं कर सकते हैं कि अपने कमिंग फाइनेशल के लिए आने वाजे साल के लिए प्लाइब करते हो बिटा और गनाइसिंग में जैसे सबी रिसोर्स तो लेकिंगे लिए वेटा सारे सोर्स पर वेटा यह भी लिए अग्सेप्ट ही वन रिसोर्स मतलब एक कि अधिक शेट किया इस टागेट को अचीव करने के लिए मुझे कुछ रिसोर्स की दुरत पड़ेगी शायर बेटा बारहल आखे लिट ऑफ रॉम मटीरियल थे होगा शायर कुछ मशीनडरी वी चाहिए होगी तो बेटा अगर मशीनडरी खरीद नहीं है और रॉम मटीरियल खरीदने है सारे रिसोर्स तो और गनाइसिंग नहीं होगे लिए लिए लोगी इसकी चर्चा या मत करना है तो इस प्लस एक और काम करते हैं और गनाइज़ेशन को छोटे चोटे टुकडों में बाट देते हैं इसको बेटा किसी को याद हो तो बेटा अगर मैं स्टापिंग में क्या घरते हैं बेटा ये टागेट सेट किया बादा आख यूरेट ठीक है तस लाग यूरेट पिछले साल प्रडियूस्ट व्यूंस देल लिए अब टागेट है बादा लाग यूरेट को सकता है ये ओर्गनाइज़ेशन में इतने एंग्लोईस हो जो जो सवा दस या साधे-स दस लाग यूरेट तक बना सकते हैं और ऐसा जरो रही है कि बारा लाग यूरेट को प्रडियूस करने के लिए और सेल करने के लिए लिए और ये और और इस्टाफ एक्सट्रा को ये और इस दिशन भी ये रखती है और उनको आईडल भी थागे थाल पागे सेलरी को यह पॉट करें तो बेटा अब उचे विज़ुरत पढ़ेगी जो टागेट को प्रडिउस अगर एंप्लोईस की रेकौर्मेंट आएगी तो एंप्लोईस की सारी सारी चर्चा तो यह पर है तो मैंने भी थोड़ी से बात लिखे और बेटा मैं आगे बढ़ वापस्ति आओंगा इस पर ही आओंगा ठीक है जिए मैं सब्सक्राइब करने के लिए कुछ साफिंग में आगे बड़ी स्पींपल सी बात करो तो और नाइसिंग मतलब विटा यूवन रिसूर्स को छोड़ दो फिजिकल और और फाइनेंशल रिसूर्स को इखटा और इस टागेट को अचीव करने के लिए जितने हिवन रिसूर्स जाहिए वो सब को चीव करने के लिए और कुछ नहीं हो एसा बोलते हैं बेटा हुआ डारेक्टिंग इनिशी एक्टर एक्टिंग अच्छाल वरकिंग स्टार्ट्स विद्गा डारेक्टिंग से उता है उससे पहले तो मेटा बस रिसोर्स इगट्टे विद्ग तो यहां से अपने एक्चु साल वर खतम हो गया आज साल का आकरे दिन है बेटा इकत्यस मार्च दोजार चौवेस है कि तरेंट फाइनेंचल यह बेटा तैइस चौवेस है था वह आज आपकी एक्ट्वल परफॉर्मेंस कैल्कुलेट होनी है और माल लो बेटा एक्ट्वल परफॉर्मेंस आई कि बेटा 11,75,000 बनी और 11,75,000 बिख गई ठीक है मैं इस एक्ट्वल परफॉर्मेंस को कंपेर करता हूं बेटा बिट स्टैंडर्ड्स स्टैंडर्स मतलब वही टार्गेट्स जो मैंने अपने लिए सेट किये थे एड़ दा प्लैनिंग स्टेज बेटा प्लैनिंग स्टेज प्लैनिग प्लैनिग अपने लिए टार्गेट सेट किया था कि 12,000,000 बनाना और वेचना जाता हूं जब कि बेटा एक्ट्रोलीं का ताम यह होता है कि यह एक्ट्रोल को स्टैंडर्ड के साथ कंपेर कराती है और जो भी कमी रह जाती है बेटा उस कमी को दूर करने के लिए प्लैनिग एक्ट्रोलींग नहीं लेता है यह जो मेरी कमी रह जाए 25,000 युनिट कम प्रडियूस होई 25,000 युनिट कम भी की इज़र बेटा कोई भी कॉस और देविएशन था कोई भी उसके खिलाफ आज यह एक्शन लेना अभी एक्शन लेना कंट्रोलींग में ही लेना बार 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 यह निक्कत आ रही थी बार बार रिपेरिंग मांग दे थी बहुत परशानी होई आपको जिसके वैसे 25,000 युनिट कम बनी है और उसी के वैसे 25,000 युनिट कम दिखी है पीटा आपको कॉस और डेविशन पता लग या आज ही एक्शन लेना क्योंकि पेटा अगर आज अगर आपने अभी इस चीच के ओपर एक्शन नहीं लिया तो यह कभी अगले साल पे फिर पकाने नहीं नहीं होगी है ठीक है ना कॉस और बेविशन कुछ और भी हो सकता था मालो बेटा मैं पर पहले यह बताता था कॉस और डेविशन अगर मां कहूं कॉस और अगर अगले साल फिर खरीद होगे फिर खराब वेज़े और बुलंद हो जाएं यह तो कुछ कहते ही नहीं अगली बार पचास अगर खराब डालो 25 क्यों डालो तो आज और अभी एक्स पर लेंगे हम कंट्रोलिंग में बेटा ठीक है ना जो भी कॉस और निकलेगा और बेटा उसके बाद साल खतम हो गया अब बेटा साल खतम हो है और गनाइजेशन खतम नहीं हुई दुबार आज़ो प्लैन करेंगे बीट अब बेटा आज और अपर गट्रण के लिए घ्रिव घ्रियर जाना जबीटा पर बेटा इस बात से क्यों लेना देना नहीं है कि कमी आ रही है यह यह नहीं आ रही है एसा भी हो सकते है कि साल कमी ना आए मेरा कार्विटा 15 लाट का 15 यह बन गई यह बिक गई तो एक्शन क तो इससे क्या पर एक्षण नहीं है साली तो खतम हो है और गनाइजेशन तो नहीं खतम हुई बीटा दोबारा आजब प्लैनिंग पे आप लिए साल के लिए प्लैनिंग खरें के जो बीटा प्रॉसेस है पोस्ट डीज दीए एक कॉंटीनियस प्रॉसेस है ओन गूइंग प् एक्छ प्रसेशन में रहेगी तब तक एर रहेगा कि एरेगी सब्न उल्टीनियस है कि एसाइब कावशैस हमें एक्पीड गांग प्रोनिंट कर देख कर रहे हैं कि चल क्या है। लेकिन काम सबका अलग अलग है यह पता होना अच्छी आप तो सभी कॉंट्यूनिस सारा साल चलेंगे सारे का सारे पंक्षण सारे साल चलेंगे सब्सक्राइब करेंगे स्टाफिंग से मैं बात को यहीं सा आगे बढ़ाऊंगा पहले मैं यह बता देता हूं कि मैं टॉपिक कौन सा गरा रहा हूं फ्रेंट पेज़ पर सेक्वेंस है रही हूं ठीक है ना विटा टॉपिक बढ़ने जा रहे हूं प्रॉसस ऑफ प्रॉसस ऑफ स्टाफिंग ठीक है विल्कुल स्टाफिंग के पहले पेज पर हो लगवन पेज नमर 42 3 के आसपास हो गयता है 46 के आसपास है जी मैं तरफ देखना बढ़ा मैं हम्हें से ऐसा बोलता हूं और यह बटा नहीं बच्चों के लिए बार बोल देता हूं बेटा य मेरी टॉपिंग आरे ना प्रॉसस तो इसका मतलब यह समझे उसके माइने अलग है यह कोई अडवांटेज डिस अडवांटेज तो है नहीं कि भाई समय है याद करके लिए लेकिन मुझे पहने जो है मैंने याद करी थी वह याद नहीं दूसरे नंबर वाली आता हुई त सब्सक्राइब और सबस 쌓 नहीं करस दोन हें तो बछुट दियुकर के रहें संसा कि मुझे अधा एक करताह फिकूर्स नहीं स्टापिंग प्रोसेस स्टापिंग प्रोसेस स्टापिंग उसी बेस से खतम किया था पिटा टागेट चाहिता है प्लैनिंग में इस टागेट को चीफ करने के लिए कि 12 लाग इन बनानी है मैंने और रिस्टापिंग शुरू वाद कहां से उठापिंग पास हो सकता है इतने एंप्लूई हो कि 10 तो बनाई सकते थे दस तो बनी हैं लास्ट एर कि 20-30,000 फालतू बनाने के फालतू है या कई बार मेरे पास यह इतने एंप्लूई कि वह नौउ लाक ही बना सकते थे टिकिन मैंने उन से ओवर्टंग सा रिखनि लेकिन इस अंप्से साकह करा ग मौ गवर यह सकतना तॉत बनाने का कुण दश्यक्त नहीं और जक्ञत मुझे तो मुझे स्टाफ के जुरत बड़े थी, जो इस टार्डेट को प्रडीउस करें, इसकी मार्केटिंग इतने अच्छे से करें, इतने अच्छे से करें, ये टार्डेट बुरा ओचाने हैं. थेकई न जी तो बेटा staffing यहीं से शुरू होता है बेटा पहली heading आती है Estimating Manpower requirement СТ manpower requirement सब सामने रिखेंगे बेटा और अरांसर को समयने की कोशिश करेंगे अगर आब इसका नाम पढ़ो ना बेर तो नाम से बेटा ये समझ में आता है कि अच्छा estimate कर लो कितनी manpower चाहिए that simply means बेटा आपके दिमाग में आता है सोच लो समझ लो कितने number of employees आपको चाहिए उस target को चीब करने के लिए यही आते है नाम से अन्युक्त हो ता जिता हूं बेटा ये particular step कि इस बात से रिलेट नहीं करता है सिर्फ नंबर ओफ एंपलोई की बात नहीं करता है ये दो बातों से रिलेट करता है नंबर ओफ एंपलोई as well as the type of employee इन दोनो बातो से रिलेट करता है सोच लो कितने number of employee चाहिए लेकिन साथ के साथ ये भी सोच लो किस टाइप का employee चाहिए तो बेटा मुझे ये भी सोचना पड़ेगा इन चाहिए कितने production में चाहिए कितने marketing में चाहिए कितने sales में चाहिए या सबसे production ही कराओगे सर कुछ तो marketing करेंगे तभी तो बिगेगा product फालतू कुछ तो sales में भी जाएंगे ही हो सकता है दो-चार finances में भी चाहिए हो हो सकता है वेटा एकाद human resource department में भी चाहिए हो तो बिटा type का मतलब होता है कि मुझे employee किस qualification के साथ चाहिए क्या nature of job में उससे perform कराने वाला हूँ किस experience के साथ चाहिए उसका background कैसा बना चीए लिए कुछ बाते हैं जो मुझे सूच नहीं पड़ती कि समझ में आरे है वेटा बात तो लिएक टाइक का मतलब क्या बेटा employee किस educational qualification के साथ चाहिए वेटा ये भी सोच लेना बस ये थोड़ी है 400 employee चाहिए वाला कोई भी आने उठके कोई भी चलेगा क्या आपको ऐसे तो नहीं हो सकता organization में कोई भी employee चलेगा तो बेटा 400 चाहिए ये भी तो सोच लो कितनी education कितना experience कैसा वेग रहा हूं क्या nature of job perform करानी आए ये सब सोच लो बेका क्लियर है बेटा बात समझ में आती है बात पक्का से और बेका जब आप type of employee की बात करते होना तो कई ना कई organization की policy भी type of employee के आड़े आई जाती है आई वार मेटा organization की policy ऐसी होती है कि मैं 10% job moments को दूँगा या मैं 15% 20% जो minority को दूँगा ठीक है ना या इस caste को दूँगा जो भी decide करते हैं जैसे वह उनकी policy होती है तो बेटा अगर आपकी policy ऐसी कुछ प्रेम हुई भी है तो वो भी consider कर लेना type of employee में clear है बेटा जो बात बोले हों समझ में आ रही है सारी पक्ता से तो बेटा फिर number of employee की काहानी ये कैसे calculate होंगे number of employee बेटा जब हम number of employee calculate करते हैं तो इसके लिए हम दो analysis perform करते है प्रस्ट मेंस work load analysis work load analysis and second one is workforce analysis राम से समझ लोइं दोनों की चर्चा वेटा, workload analysis सबसे पहले हम perform करते हैं workload analysis क्या बताता है वेटा, workload analysis ये बताता है कि 12,00,00 unit बनाने के लिए मतलब जो आपका टार्गेट है उस टार्गेट को बनाने के लिए और बेचने के लिए कितने employees required होंगे इन टोटल ठीक है work load analysis क्या बता आता है बेटा total number of employee required to accomplish your objective ठीक है ना कितने total number of employee required होंगे बेटा आपके object है वो achieve करने के लिए सपूस की बेटा मैंने workload analysis perform किया और यह कहता है कि पंदरा संट लुची है ठीक है को दिक्कत तो लिए बेटा workforce analysis यह क्या बताता है बेटा workforce analysis यह बताता है कि organization में existingly कितने लोग अभी काम कर रहे हैं and how much of them are overburdened or underburdened कि अभी कितने काम कर रहे हैं existingly कितने काम कर रहे हैं यह तो यह बताता है बेटा total number of employee required to accomplish your object है workforce analysis बताता है कि existingly अभी organization में कितने काम कर रहे हैं इसमें over या underburdened है ठीक है ना जी और बेटा हम ने देखा हमारा workforce analysis कहता है कि 11 employee काम करते हैं जिसमें से 100 बहुत बुरी तरीके से overburdened है double shift काम कर रहे हैं तब जाके वो 10 बिना पाए ठीक है तो बेटा इनका difference ही होता है कि कि इतने number of employee मुझे चाहिए है कि समझ भाए बेटा बात कि स्टेप दोई बातों से रिलेट करता है number of employee as well as type of employee और number of employee कैसे निकलते हैं बेटा इन दोनों का difference ही है कि number of employee मुझे कितने चींग टोटल पंदरा सुची है टागेट अचीव करने के लिए अभी मेरे बस ग्यारे सो है तो 400 और आएंगे ठीक है चारसो और आवे बेटा किस क्वालिफिकेशन किछी है 400 में से उनका बाइफरकेशन क्या है कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितना experience कितने फ्रेशर ठीक है ना और साथ साथ मेरी पॉलिसी इसके इसाथ से बेटा सब कुछ तैंट होगा को रिक्कत तो नहीं अब यह तैया होगे चाहर सो एप्लोई चाहिए डिपरेंट इपरेंट इपरेंट इवाट्मेंट में चाहिए पालो बेटा तीन सो चाहिए मुझे प्रड़क्शन में 50 चाहिए ने मैं पचाहिए यह सेल्स में मैं ऐसा तैय कर लिए और थीन सो में से भी बेटा यह प्रड़क्शन में चाहिए मुझे बस पचाहिए एक्स्पीरियंस जिनके बास एक दू साल का एकश्पीरियंस हो पाकि मुझे सब फ्रेशर दोड़ेंगे डिटेस हो तुक्त पर इतना होगे को दिखत तो नहीं आप इसा हो सकता है अभी शुरू में चैप्टर धीरे चले क्योंकि अभी चैप्टर का बेसी बन रहा है तो आप जाने रहे और चैप्टर में क्या-क्या उसका भागता चला जाता है बहुत जादा इसी ठीक है कोई टेंशन नहीं है मैटा बड़ा इजली गोर्स कतम होगा आपका कोई नहीं अगर वैसे एकाँ चैप्टर रहे भी गया तो क्या पर हो कि तुम भी तो दानी पुत्तर हो तूम भी दोचार नंबर तुम कहा देखते हो तो दानी कराते हो तो चलो लो बेटा हम चर्चा करते हैं सेकंड और थर्ड स्टेप इस सेकंड इस रिक्रूटमेंट औ पहलते हैं हम इस नाम सτί जो कि मैं नेगेतिब अखिट के शनी नहीं रावन चाहिए हुं आइने पहलं जोड़ा सोच लिए लेँ आपने एम्पलोई के रिइक्मार में ईमध्रेट एंदिफेशल नहीं हों मैंने सोच लिए और तमझ लिए पीटा जब मुझे चार संट नोई चाहिए ना तो मैं क्या करता हूँ कोई ऑर्गनाइजेशन क्या करती है रिक्रूट्मेंट के टाइम पर वो चाहती है कि वो ज्यादा से ज्यादा केंडिडेट को एप्रोच करें वो जादा से यादा कैंडिडेट को मोटिवेट कर जाद से ज़्यादा दुनिया ओर्गनाइजेशन में जॉब के लिए एपलाइड तरह कि इस वकैंसी कोना मेरी ओर्गनाइजेशन वाइटली एडवर्टाइज करना साइट जान जानू कर सकती है क्योंकि रिकूट्मेंट क मैं पर यह चाहता हूं कि जादा से यादा दुनिया अपलाए तरह कि उतने जादा सुटेबल चंसे उतने जादा सुटेबल मिलेता है कि आपको सोचवेट मेरी ओर्गनाइजेशन है एक स्कूल है पढ़ाने के लिए और एक ही टीचर ने अप्लाय कर रहा हूं तो बेटा आपको कभी भी कोई वकेंसी निकलती है और अर्गनाइजेशन के अंदर आप चाहते हो मैं उसको जहां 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 सकता हूं हर जले बता दू सब को मोटिवेट कर दो मेरे और जोग के लिए अप्ला आप सोचो तेरी और गनाइजेशन में एक वकेंसी यह वन इतना अड़टाइज करा वेटा पांसो लोगों ने अप्लाय किया अब आपको सोचो वेटा जो एक आजिए दिन पांसो में से सलेक्ट होगा वो कितना कॉम्पर्टिटिव रहोगा समाहर हो ने स्पीच को तो पीटा रेक्रूटमेंट इसलिए पॉजिटिव स्टैप है क्योंकि यहां चाहतो सारी दुनिया यह आज अप्लाय करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है सब आ जो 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 आ सकता है जिसके पास में वो रिक्वार्ड वानिफिकेशन पर एक्स्पीर हमारी अंतर 10 लाप हर लोग खड़े होजाते है एक दोब के भीछे महां अब बेटा नमबर ओफ सेलेक्टेट्ट गैंडिडेट estan साइध हमेशा ही काम सा करू अप बमिश्या होके है यह यह आपक करते हैं हमेशाी उन करेंगे इन सबके टेस्ट करेंगे इन सबके टेस्ट करेंगे इन करेंगे सबका और विदा उस इंटर्वियू स्ट के बीसिस के आंड़ी कौन नेगेटिव स्टेप को दिकत तो नी बढ़ाएं आगे चार सो लोगों को जोब देनी थी माल नों देगे बिटा यहां सेलेक्शन गर दिया होगा ठीक है बढाएं बात को आगे बीटा पोट स्ट ge vesement and orientation fourth step is placement and orientation वह बीच में जो को अंड है ये घ। तziękरं लोड के दोणो के मतलब को मतलब टिक विक इस ह вли आigraph क्या होते हैं employee occupy the job position for which he or she is selected is known as placement वेका आपनी जॉब पॉसिशन के लिए सोचा था एमलोई ज़िए जडिन वो आपनी जॉब पॉसिशन को occupy कर लेता है जिस दिन अपनी सीग पर अपनी केबिन में जाकर बैठ जाता है वो placement हो फूसिए सब्सक्राइब लेक्शन किया जब दिन बोलाया जो सब्सक्राइब करें तो इंसान आगे अपने कबिन में अपने कबिन में बेटा का सिंपल मतलब होता है फैमिलियर कर लोग नहीं चैनल मे जानते हैं कि अब उसको करो मेरी नाईजन के चैनल मिलेशन के साथ उसके सुपीरियर से एक क्षा साथ विचन अब जब्स means проблемы के साकिर अबजिशन को प्चैनि और ऑब जिक्ट्छी चैनल किस वीजन के साथ गरल मेरी और्गनाइजेशन किस मिशन पे चल गरें मेरे और यूजय क्या है हमारे यहां का क्ल्चर क्या है सब बताओ उसको को इंट्रडिउस कराओ हर चीछ से क्योंकि वो कुछ नहीं जानते मेरी और इंटेशन के बारे में और येंटेशन सिंप्ली मींस फैमिलियर कर दो ना एंट्लोई को तो जानते ही क्या है और विटा फैमिलियर करने के हर और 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 तरीके डिपेंडिंग अपॉन दा मजट ठीक है ना जो छोटी ओर्गनाइजेशन होती है वो कैसे फैमिलियर करती है वो ब्रोचर से करती है ब्रोचर क्या होता है बेटा कुछ नहीं दो चार पेज प्रेंटेड है पके पकाई से रोज रेगुलेशन लिखे हैं MDC होगी फोटो लगी होई है कितनी उनकी क्वालिफ करना कुछ गंटों का ही काम होता है जो आज की तारीक में ओर्गनाइजेशन है ठेटा क्लेंथ की है मेडिया में इंटरफाइज है हो कैसे करती है महां मेटा प्रेजेंटेशन भूम रहता है इसी चीज़ के लिए सारे के सारे चार सो नए एंपलोई को ले गए प्रेजेंटेशन हों में बिठा दिया और क्लिपिंग चला दिए एक के बाद एक क्लिप आ रही है पहली क्लिप में MD कौन CEO कौन प्रमोटर कौन ठीक है ना क्या उनके मिशन विजन अबजेक्टब थे ठीक है ना या करेंट ग कोडिनेट सा मिलवा दिया सबको ये आपका superior आपको से order लेने ये आपका subordinate आपको से order दिने तो हर चीछ से familiar करना इस orientation चीक है जी समय बे आती है मिटा बात होगी placement होगी orientation चलो बढ़ाओ आगे बात पिटा next one is training and development ट्रेणिंग डेवलप्मेंट चलो जी बभू अगें कुछ लोग बेटा इन तर्म्स को भी इंटर्चेंजबली यूज़ करते हैं पर बेटा ये एक बात तो है नहीं वरना ये वाड बीच में एंड नहों तो ट्रेणिंग और डेवलप्मेंट हो जाता बभू ट्रेणिंग आपका स्किल बढ़ाती है और नहीं बढ़ाती है और आपका स्किल बढ़ाती है तो ट्रेणिंग हमशेट स्पेस्टाफिट फिल्ड में उती है एंड जैनरली मेटा इस रिलेटे टो यूर जॉब पोजीशन ट्रेनिंग मेटा एक ही फिल्ड में होती है और यह जैनरली आपकी जॉब पोजीशन से रिलेट करती है मैं कहता हूं आप कितना पढ़ लिख कर चले जाओ और गनाइजेशन आपसे सीधा वरकिंग स्टार्ट नहीं कराती है हमीशा आप पो गएगी पहले आप तीन में आप त्रेनिंग पीरिड पे रहोगे जो आपको सैलरी मिलेगी वो ट्रेनिंग ये लिलेगे एक आपको फुलले के अलिए शुरूके काई नहीं आई जुतना मर्थी पड़ लिखके चब साय ए थिक है ना तो थे रह्मिक के सेलरी बिलती है कुछ ट्रेनिंग पर रहाते हो चाह तीन महीं ने चेश्में अचेश्म हें चेंस महीं यह आपकी जौब पर भीड़िपर खरता तो बमानो आक त्रेनिंग फिर्ड पर रो ठीक है न क्या और क्या क्या जानते हो लेकिन बाथ यह है कि चुमं opinion in बहुत सारे गर करते हैं तो आपकी त्रेनिंग पीरिड पर रखा गया आपको आपको सिखाएंगे शॉब्ट्वर्स दिखाएंगे चला ठीका ना बेटा ये ट्रेनिंग ही है क्यों इस रेलेटेट टो यॉर जोब पुजीशन ट्रेनिंग एक ही फिल्ड में होती है और वह एक फिल्ड बेटा आपकी जॉब से रेलेट करती हुँती है इसका जॉब से कोई लेना देना भी नहीं होता और कभी तो भी सकता है लेकिन ये ओवरोल रिस्पेक्ट में होती है ठीक है ना जैसे की बेटा आप हो तो अकॉंटेंट मेरी ओर्गनाइजेशन ने सब के लिए इंग्लिस्टोकन प्रोग्राम और्गनाइज करा सभी एंप्ल ओवरोल डेवलप्मेंट के लिए ये ठीक है ना यह आपकी जॉब्स का रिलेक्ट नहीं करता है हिल्दी में बहुलों के में चलेगा क्लेर रहेट रहां क्या पर्सनलिटी डेवलपमेंट प्रोग्रम यह सोफचल ट्रेवर्ग्रम और्गनाइज की आपके लिए इक पेने रिलेटेटेट टो एक जौब प्रो लिए आपकी ओडुबलपमेंट के लिए तो इता स्कील ये भी इंप्रोव करता है ये नियुक्त का खोईड फैंस ने हैं रेनिंग एक मिदमें में होती है and it is related to your job position development फिल्ड में नहीं होती यह overall होती है in all respect it may or may not be related to your job position को रिकत तो नहीं मेटा 5 steps समझना है आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बिक्षो बाइ